नमस्कार दोस्तों, competition community के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म में आपका स्वागत है। जैसा कि आपको ज्ञात है, CGPSC 2019 प्रारंभिक परीक्षा को ध्यान में रखते हुए छात्र हित के लिए competition community ने एक नवाचार प्रारंभ किया है। इस नवाचार के माध्यम से विभिन्न विषयों के MCQ सॉल्व करवाए जाएंगे। सॉल्व करवाते समय यह ध्यान रखा जाएगा कि परीक्षा के पैटर्न और साथ ही साथ कंसेप्ट क्लैरिटी भी बनी रहे, जो आपके एग्जाम के लिए बहुत ही उपयोगी होगी। बहुत सारे विषयों का क्रम यहाँ पर खत्म हो चुका है और इस क्रम को और आगे बढ़ाते हुए एक अन्य विषय के साथ मैं हूं आपके पास आकाश सिंह, और वह विषय है भारत का अर्थव्यवस्था या फिर इंडियन इकोनॉमी। इंडियन इकोनॉमी संबंधित क्वेश्चंस हम डील करेंगे, उसकी एक वीडियो सीरीज चलेगी मंडे से लेकर सैटरडे तक, और इन वीडियो सीरीज पर हम कौन-कौन से टॉपिक कवर करेंगे और उन टॉपिक को कवर करने का तरीका हमारा किस प्रकार से होगा, इन सारी चीज़ों पर पहले हम एक जानकारी देख लेते हैं और उसके बाद इस वीडियो पर प्रश्नों को हम सॉल्व करना शुरू करेंगे। इस FTR वीडियो सीरीज में इंडियन इकोनॉमी के हम मुख्यतः छह टॉपिक को कवर करेंगे जो आपके प्रीलिम्स के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट होगा। ये छह टॉपिक कौन से होंगे और यह इंपॉर्टेंस के आधार पर हमने इनका चयन क्यों किया है, तो जरा उस पर हम बात करते हैं। इसकी जानकारी के लिए हमें भारत के आर्थिक सर्वेक्षण पर दिए गए एक शब्दावली पर ध्यान लगाना होगा। वो शब्दावली क्या है? शब्दावली है अर्थव्यवस्था के सदचक्र या दुष्चक्र। ये अर्थव्यवस्था के सदचक्र और दुष्चक्र अगर हम समझ जाते हैं तो हम यह भी समझ जाएंगे कि हमें कौन से टॉपिक को कवर करना है और किसे नहीं करना है। तो चलिए सबसे पहले हम शुरुआत करते हैं इस सदचक्र और दुष्चक्र क्या होता है या फिर वर्चुअस साइकिल और विशियस साइकिल ऑफ इकोनॉमी का तात्पर्य क्या होता है। देखिए यहाँ बोर्ड पर आपको एक चार्ट बना हुआ दिख रहा होगा। इस चार्ट पर आपको बहुत सारे बॉक्स दिख रहे होंगे और उन बॉक्सेस के साथ में आपको एरो भी यहाँ पर जुड़ा हुआ दिख रहा होगा। तो ये क्या है जरा हम देखते हैं। देखिए, किसी भी अर्थव्यवस्था पर सबसे महत्वपूर्ण आर्थिक गतिविधि के रूप में देखा जाता है उत्पादन को। उत्पादन किसका? उत्पादन वस्तुओं और सेवाओं का। क्योंकि जब वस्तु और सेवाओं का, इंग्लिश में अगर आप इसे कह दें गुड्स एंड सर्विसेज, तो जब वस्तु और सेवाओं का उत्पादन होगा तब इस श्रम बाजार पर या फिर वह जनसंख्या जो 15 से 59 आयु वर्ग के बीच में आती हो, इस जनसंख्या वर्ग पर या श्रम बाजार पर हमें रोजगार निर्मित होता हुआ दिखेगा। क्योंकि जब वस्तु और सेवाओं का उत्पादन होगा तो उसे उत्पादित करने के लिए लोग यहाँ पर लगेंगे, अर्थात रोजगार का सृजन होगा। जब हम यहाँ पर रोजगार का सृजन होता हुआ दिखेंगे तो लोगों की आय भी यहाँ पर बढ़ती हुई दिखेगी।
लोगों की आय से अब कुछ हिस्सा बाजार की ओर जाएगा डिमांड बनाने, मांग बनाने। जैसे फॉर एग्जांपल, अगर मेरी यहाँ पर इनकम हुई, मेरे रोजगार के द्वारा मेरी जो आय हुई, आय का कुछ हिस्सा बाजार की ओर मैं जाऊंगा और अपनी ज़रूरत की चीज़ों को खरीदूंगा, अर्थात बाजार में मैं मांग बनाऊंगा। अब इस वस्तुओं को खरीदने के बाद इस व्यापार के लिए फिर से राजस्व प्राप्त होगा, पुनः उत्पादन होगा, पुनः रोजगार होगा, पुनः आय होगी, पुनः मांग होगा। अर्थात पहले इस रूप में अगर आप देखें तो उत्पादन से हमने प्रारंभ किया था और उत्पादन पर ही हमने आकर समाप्त किया, अर्थात एक कुछ चक्र बना है, एक साइकिल बना है। और इस चक्र को, इस साइकिल को हम एक काम करते हैं, साइकिल वन का नाम दे देते हैं। जिस टॉपिक पर उत्पादन से लेकर लोगों तक की आय होगी या फिर ये जो साइकिल होगा, इस साइकिल को ही हम अपनी सहूलियत के लिए पढ़ लेते हैं नेशनल इनकम का नाम देकर राष्ट्रीय आय वाले टॉपिक पर। तो सबसे पहले तो आज का जो वीडियो होगा वो नेशनल इनकम टॉपिक पर होगा, अर्थात इस पहले साइकिल पर आधारित। कुछ बाकी के साइकिल पर भी हम बात कर लेते हैं और उसके बाद हम समझ जाएंगे कि क्या कवर होने वाला है। आय का कुछ हिस्सा अगर पहले साइकिल को यहाँ पर बनाने के लिए एक मुख्य कारक बनता है, तो आय का कुछ दूसरा हिस्सा भी यहाँ पर उत्पादन के लिए कारक बनेगा या दूसरे साइकिल को निर्मित करेगा। जब हमने देखा कि आय का कुछ हिस्सा वस्तु बाजार में मांग बनाते हुए निकल गया, कुछ हिस्सा बैंकों में बचत के रूप में जाता हुआ दिखेगा। बैंक जिसे मैंने कहा अभी आप इसे वित्तीय संस्थाओं के रूप में देख रहे होंगे, बचत के रूप में यहां पर गया और ये बैंकों ने इस बचत में प्राप्त राशि को क्या किया, इसे लोगों को उधार दिया और जो लोग उधार लेंगे वो क्या करेंगे, निवेश करेंगे, अर्थात पुनः उत्पादन होगा। अर्थात उत्पादन से बाजार में मांग होते हुए जो साइकिल बनी उसे हमने नेशनल इनकम कह दिया, और उत्पादन में आय और बचत निवेश होकर जो साइकिल बनेगी इसको हम साइकिल टू का नाम दे देते हैं। और हम इस साइकिल टू को जब पढ़ेंगे तो जाहिर सी बात है कि यहाँ पर हम जो पढ़ाई करेंगे वो मुद्रा से संबंधित होगी, अर्थात मुद्रा स्फीति, मुद्रा और बैंकिंग जैसे टॉपिक हम इस साइकिल पर कवर करेंगे। अर्थात लोगों की आय बढ़ने से बचत बढ़ी, निवेश बढ़ी, पुनः उत्पादन बढ़ा। ये हो गया हमारा साइकिल टू। अब हम अगले साइकिल पर अगर जाएं तो लोगों की आय से ही सरकार की आय सुनिश्चित होती है। जब लोगों की आय होती है, कुछ वस्तु और सेवाओं को खरीदते हैं तो अप्रत्यक्ष कर सरकार तक पहुंचती है, और अगर आय कर के स्लैब में आते हैं या प्रत्यक्ष कर के स्लैब में आते हैं तो वहां से भी कर सरकार को जाएगा। तो लोगों की आय से ही सरकार की आय बढ़ती है, और सरकार की अगर आय होती है तो सरकार के व्यय भी यहाँ पर बढ़ेंगे और प्रत्यक्ष अप्रत्यक्ष तौर पे फिर से उत्पादन बढ़ेगा। अर्थात अब ये हमारे पास एक और साइकिल प्राप्त होता है जिसे हम साइकिल थ्री कह देते हैं। और जब इस साइकिल की हम पढ़ाई करेंगे तो हम इसे पढ़ेंगे राजकोषीय नीति के नाम से या फिर फिस्कल पॉलिसी, जहां पर सरकार की भूमिका, सरकार की आय और व्यय से संबंधित चर्चाओं को हम शामिल करेंगे। अब आते हैं हम अपने अगले साइकिल पर, यह है साइकिल फोर।
हमारी आय से जब हम कोई वस्तु खरीदेंगे जिसका उत्पादन विदेश में हुआ है तो हमारे देश के लिए वो आयात होगा, अर्थात लोगों की आय ही आयात को निर्धारित करती है। अंतर्राष्ट्रीय बाजारें खुल जाती हैं और जब निर्यात होगा तो पुनः उत्पादन होगा, अर्थात ये भी एक साइकिल के रूप में परिवर्तित आपको होता हुआ दिख रहा होगा। इस साइकिल फोर की जब हम पढ़ाई करेंगे तब हम इसे भुगतान का संतुलन या बैलेंस ऑफ पेमेंट नाम से जानेंगे। तो अगर आप यहां पर देख रहे हो तो ये चार साइकिल, चार टॉपिक को यहां पर शो कर रहे हैं: राष्ट्रीय आय, मुद्रास्फीति, बैंकिंग, राजकोषीय नीति और बैलेंस ऑफ पेमेंट। अब इन चीजों को समझाते हुए मैंने यहां पर सारे एरो को ऊपर की ओर दिखाया है। जब अर्थव्यवस्था की ये सारे घटक इस तरीके से बढ़ रहे हों, अर्थात ये सारे जो है एक सकारात्मक दिशा में परिवर्तित हो रहे होंगे, तब इस साइक-, इस पूरे ही साइकिल को हम वर्चुअस साइकिल कहते हैं, अर्थात अर्थव्यवस्था के सदचक्र, जहां पर हर तरफ सिर्फ सकारात्मकता दिख रही है। लेकिन जब ये सारा ही एरो किसी भी कारणों से अगर नीचे की ओर होगा या फिर नेगेटिव साइड में होगा, तब हम इसे एक विशेष साइकिल ऑफ इकोनॉमी कहेंगे या फिर अर्थव्यवस्था का दुष्चक्र। ध्यान रखिएगा कि इन छोटे-छोटे चार साइकिल को अगर हम एक बड़े साइकिल पर देखें तो आपको यह भी दिखेगा कि उत्पादन से हुई आय और आय इन अलग-अलग माध्यमों से पुनः उत्पादन सुनिश्चित करता है, अर्थात उत्पादन ही कारक बनता है पुनः उत्पादन का, और एक ये बृहद साइकिल के रूप में दिख रहा होगा, इसलिए इसे आप सदचक्र और दुष्चक्र के रूप में कहते हैं। अब इस तरीके से ही हमारी क्लास भी आगे बढ़ेगी। जिस तरीके से आपने ये चार टॉपिक देखा, इसी चार टॉपिक पर पर्टिकुलर आपको वीडियोस मिलेंगे और ये वो सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं जिससे क्वेश्चन पूछा जाता है। जब भी इन टॉपिक को हम डील करेंगे तो यह ध्यान में रखेंगे कि बेसिक के साथ साथ में डायनेमिक अप्रोच भी रखें, क्योंकि जब भी हम इकोनॉमी या अर्थव्यवस्था देखते हैं तो ये बहुत ही डायनामिक सब्जेक्ट होता है, अर्थात एक बेसिक जानकारी होने के साथ साथ अभी वर्तमान में इसकी क्या प्रवृत्तियां हैं, क्या आंकड़े हैं, क्या ट्रेंड है, उनसे संबंधित भी प्रश्न यहाँ पर पूछे जाते हैं। तो जब भी इन टॉपिक्स पर हम जाएंगे तो स्टैटिक और डायनेमिक दोनों ही अप्रोच लगाकर हम आगे बढ़ेंगे, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा आप प्रश्न सॉल्व कर पाए भारत की अर्थव्यवस्था के। तो चलिए इस वीडियो की शुरुआत करते हैं सबसे पहले टॉपिक राष्ट्रीय आय के प्रश्नों के संग्रह के साथ। सबसे पहला प्रश्न कहता है मिश्रित अर्थव्यवस्था का अर्थ है। यहाँ पर आपके सामने चार ऑप्शन दिए गए हैं और हमें सही ऑप्शन चुनते हुए मिश्रित अर्थव्यवस्था को समझाना है। तो चलिए सबसे पहले तो यही समझ लेते हैं कि अर्थव्यवस्था के डिफरेंट मॉडल क्या होते हैं और अभी वर्तमान परिदृश्य में भारत किस प्रकार की अर्थव्यवस्था से है, और यहाँ से हम मिश्रित अर्थव्यवस्था तक पहुंचेंगे। देखिए, जब भी आप अर्थव्यवस्था के मॉडल पर बात करें या कोई भी अर्थव्यवस्था किस प्रकार से अपने आप को नियोजित करती है, तो हमें मुख्य रूप से तीन प्रकार के दिखते हैं: पूंजीवादी, समाजवादी और मिश्रित अर्थव्यवस्था। साम्यवादी भी होती है, बट बृहद तौर पर पूंजीवादी, समाजवादी और मिश्रित अर्थव्यवस्था दिखती है। जब भी हम पूंजीवादी अर्थव्यवस्था कहते हैं तो इस अवधारणा पर आधारित जो भी राष्ट्र होंगे वहां पर आप यह देखेंगे कि जो भी स्वामित्व होगा उत्पादन का, वितरण का, वह निजी क्षेत्रों के हाथ में होगा और जो भी वहां पर कार्य हो रहा होगा वह बाजार की शक्तियों के आधार पर हो रहा होगा, अर्थात मांग और आपूर्ति के आधार पर। अब इस तरीके की जब आप इकोनॉमी देखते हैं तो बहुत सारे सकारात्मक पहलू भी होते हैं, लेकिन एक नकारात्मक पहलू होता है और वह पहलू होता है समाज कल्याणकारी उद्देश्यों की पूर्ति का ना हो पाना। कई जगहों पर आप इसे बहुत ही सुचारू रूप से संचालित होते हुए देखते होंगे, कहीं पर इसकी खामियां भी है। अब हम आते हैं समाजवादी अर्थव्यवस्था पर। तो समाजवादी अर्थव्यवस्था पर अगर आप देखें तो यहाँ पर आपको सरकार का एक नियंत्रण देखने को मिलेगा निजी क्षेत्रों पर। स्वामित्व से लेकर उत्पादन से लेकर वितरण तक हर क्षेत्र पर आपको सरकारी हस्तक्षेप देखने को मिलेगा। और इस तरीके पर आधारित जो अर्थव्यवस्था होती है, यह अर्थव्यवस्था समाज कल्याणकारी योजनाओं को तो काफ़ी बेहतर तरीके से संचालित करती है, लेकिन कई जगहों पर हम ये देखते हैं कि अगर यह हस्तक्षेप आवश्यकता से अधिक बढ़ जाती है तो जिस गति से, जिस तीव्र गति से उस देश का विकास हो सकता था अपने क्षमता के आधार पर, उस विकास पे हमें धीमा गति भी देखने को मिलता है। इन दोनों ही अर्थव्यवस्थाओं के सकारात्मक पहलू को अपने साथ में लेकर आगे बढ़ता है मिश्रित अर्थव्यवस्था। मिश्रित अर्थव्यवस्था, मिक्स्ड इकोनॉमी एक ऐसा कंसेप्ट है जहां पर उतनी आज़ादी नहीं होगी निजी क्षेत्रों को जितना पूंजीवादी अर्थव्यवस्था पर होता है, और उतना हस्तक्षेप भी नहीं होगा सरकारी इकाइयों का जितना समाजवादी अर्थव्यवस्था पर होता है। मिश्रित अर्थव्यवस्था एक बहुत ही बैलेंस्ड मॉडल कहलाता है जहां पर देश में विकास भी होता रहेगा, अर्थात निजी क्षेत्र भी काफ़ी बढ़ चढ़कर हिस्सा लेते रहेंगे और समाज कल्याणकारी योजनाओं के लिए सरकार भी अपनी भूमिका काफ़ी महत्वपूर्ण तरीके से सुनिश्चित करते रहेगी। अब भारतीय परिप्रेक्ष्य में अगर देखा जाए तो आज़ादी के बाद लगभग 90 के दशक के शुरुआत तक हम एक समाजवादी अर्थव्यवस्था के तौर पर आगे बढ़ रहे थे, लेकिन जब हमने देखा कि जिस क्षमता से हम भारत को लेकर आगे बढ़ रहे हैं या जिस गति से भारत आगे बढ़ रहा है वह धीमी, इसकी क्षमता के आधार पर, वह गति इसकी क्षमता के आधार पर बहुत ही धीमी हो चुकी थी। तब 1990 की शुरुआत पर हम यहाँ पर कुछ संरचनात्मक सुधार देखते हैं जिसे हम लिबरलाइजेशन, प्राइवेटाइजेशन और ग्लोबलाइजेशन कहते हैं। इस संरचनात्मक सुधार के बाद अभी वर्तमान में भारत एक मिश्रित अर्थव्यवस्था का उत्कृष्ट उदाहरण बना हुआ है। तो इस तरीके से अगर आपसे सही ऑप्शन का चयन करने को अगर कहा जाए तो वह सही ऑप्शन हमें मिलता है ऑप्शन बी पर, जहां लिखा हुआ है कि जहां राष्ट्रीय अर्थव्यवस्था में सार्वजनिक क्षेत्र के साथ साथ निजी क्षेत्र भी विद्यमान होते हैं। चलिए अब हम आते हैं हमारे अगले प्रश्न पर। अगला प्रश्न कहता है पद राष्ट्रीय आय निरूपित करता है। चार ऑप्शन है। तो चलिए ये राष्ट्रीय आय या नेशनल इनकम शब्द का अर्थ क्या होता है जरा हम समझते हैं।
जब भी आप राष्ट्रीय आय या नेशनल इनकम शब्द सुने तो शाब्दिक अर्थ पर आप समझ सकते होंगे कि राष्ट्र की आय पर संबंधित बात हो रही है। और राष्ट्र की आय तो राष्ट्र किससे बनता है? राष्ट्र बनता है नागरिकों से या सिटीजन से। राष्ट्रीय आय संबंधित होता है नागरिकों की आय से, और यह इसलिए जानना जरूरी है क्योंकि नागरिकों की आय अगर हम जानेंगे नहीं तो किस प्रकार की समस्याओं का वो सामना कर रहे हैं, किस प्रकार की योजना का निर्माण करना है, इन सब की जानकारी हमें नहीं होगी। इसलिए राष्ट्रीय आय का आकलन किया जाता है। अब बात यह आती है कि राष्ट्रीय आय देखने के विभिन्न दृष्टिकोण होते हैं, और वह दृष्टिकोण कौन से होंगे? तो जीडीपी, जीएनपी, एनएनपी और प्रति व्यक्ति आय। जीडीपी, जीएनपी, प्रति व्यक्ति आय, यह चार महत्वपूर्ण दृष्टिकोण हैं जिसके सहारे हम इस राष्ट्रीय आय का आकलन करते हैं। लेकिन जब हम जीडीपी की बात करते हैं तो जीडीपी पर जो भी हमें मौद्रिक मूल्य मिलता है वो नागरिकों की आय को नहीं दर्शाता, वो निवासियों की आय को दर्शा रहा होता है। और फिर उसके बाद जब हम इसमें से विदेशियों की आय को हटा देते हैं जो भारत में निवासरत हैं और उन नागरिकों की आय जोड़ लेते हैं जो विदेशों में कार्यरत हैं, तब हमें जो मौद्रिक मूल्य प्राप्त होता है उसे हम कहते हैं जीएनपी या ग्रॉस नेशनल प्रोडक्ट। इस ग्रॉस नेशनल प्रोडक्ट में से कुछ और यहाँ पर हम इंप्योरिटी को हटा देते हैं जिसे हम कहते हैं मूल्यह्रास या डिप्रिसिएशन, और उसके बाद हमें प्राप्त होता है एनएनपी या फिर नेट नेशनल प्रोडक्ट या फिर शुद्ध राष्ट्रीय उत्पाद। नाम से ही आपको समझ में आ रहा होगा कि जब इसके सामने में शुद्ध लिखा हुआ है तो राष्ट्रीय आय के इन सारे दृष्टिकोण में अगर कहीं पर शुद्ध लिखा हुआ दिखता है, अर्थात सबसे बेहतर तरीके से नागरिकों की आय वही दृष्टिकोण दर्शा रहा होगा। और अगर एनएनपी के आगे में आपको शुद्धता दिख रही है तो नागरिकों की आय का सबसे बेहतर तरीके से सूचक बन जाता है शुद्ध राष्ट्रीय उत्पाद या नेट नेशनल प्रोडक्ट। अब दिए गए क्वेश्चन के आधार पर कुछ और चीजों की जानकारी हमारे पास होनी चाहिए। जब हम यह मौद्रिक मूल्य निकाल लेते हैं तब हम एक अवधारणाओं के साथ इसे जोड़ते हैं, और वह अवधारणा होती है लागत पर, जैसे कि कारक लागत और बाजार लागत। इस जीडीपी, जीएनपी, एनएनपी पर जब आप जाएं तो कारक लागत, बाजार लागत क्या होता है? जब सभी अंतिम वस्तुओं और सेवाओं के मौद्रिक मूल्य को हम उनकी गणना करते हैं बाजार में उपलब्धता के आधार पर, तो बाजार लागत पर निकाला गया वह राष्ट्रीय आय होगा। और जब साधन लागत पर अर्थात कारखाना लागत पर जब वस्तु और सेवाओं का उत्पादन हुआ तो उत्पादन के कारक जैसे कि लैंड, लेबर, कैपिटल, एंटरप्रेन्योरशिप, इनके आधार पर जो मौद्रिक मूल्य बनेगी उसे हम कहेंगे राष्ट्रीय आय कारक लागत के आधार पर या फैक्टर कॉस्ट पर। अर्थात सबसे बेहतर तरीके से अगर कोई दर्शाएगा राष्ट्रीय आय का सूचक बनेगा तो वो होगा कारक लागत पर एनएनपी, क्योंकि अगर बाजार लागत तक आप पहुंचते हैं तो बाजार तक पहुंचने के लिए और भी बहुत सारी चीजें जुड़ेंगी, जैसे कि सरकार की राजकोषीय नीति का टैक्स और सब्सिडी। तो जब राष्ट्रीय आय का सबसे बेहतर सूचक आपसे पूछा जाए तो आप जान लें कि एनएनपी फैक्टर कॉस्ट की आपसे अपेक्षा किया जा रहा है।
अब हम बात करते हैं इस चार ऑप्शन में एनएनपी फैक्टर कॉस्ट कहां पर शो हो रहा है, तो वह शो हो रहा है ऑप्शन सी पर। कैसे? ऑप्शन सी पर कह रहा है कि जीएनपी मार्केट कॉस्ट अर्थात सकल राष्ट्रीय उत्पाद बाजार कीमतों पर, इसमें से मूल्यह्रास हटा दिया जाए। तो जब इसमें से मूल्यह्रास हटा दिया जाएगा तो हमें क्या प्राप्त हो जाएगा? एनएनपी मार्केट कॉस्ट। ये हो गया हमारा स्टेप वन। अगला जो स्टेप आता है अप्रत्यक्ष करों को घटाकर और सब्सिडी को जोड़कर। अब इस एनएनपी मार्केट कॉस्ट जो हमें स्टेप वन से प्राप्त हुआ, इसमें से अगर हम इनडायरेक्ट टैक्सेस को हटा देते हैं और सब्सिडी को जोड़ देते हैं तो उसके बाद हमें जो यहाँ पर वैल्यू मिलने वाली है वह वैल्यू हो जाएगी एनएनपी फैक्टर कॉस्ट। ये हो गया हमारा स्टेटमेंट टू। तो एनएनपी फैक्टर कॉस्ट तक कौन सा स्टेटमेंट हमें लेकर जा रहा है, तो वह स्टेटमेंट है सी ऑप्शन पर। इस प्रकार से सी ऑप्शन इसका सही उत्तर बनता है। तो एनएनपी फैक्टर कॉस्ट तक जाने के लिए आपको इस स्टेटमेंट सी पर पहुंचना होगा। चलिए अब हम आते हैं हमारे अगले प्रश्न पर। अब हम आते हैं हमारे अगले प्रश्न पर। अगला प्रश्न कहता है, एक खुली हुई अर्थव्यवस्था में अर्थव्यवस्था की राष्ट्रीय आय है सी आई जी एक्स में क्रमशः अर्थ है उपभोग, निवेश, सरकारी खर्च। हमें इक्वेशन खोजना है और यह बताना है कि राष्ट्रीय आय इन इक्वेशन में कहाँ पर प्लस और कहाँ पर माइनस वाला सही ऑप्शन है। तो देखिए, जब आप अर्थव्यवस्था पर बात करें या फिर यह जो आपको जीडीपी जिसे वाई से डिनोट किया गया है, इसे आप एक फॉर्मूला बेस पर ऐसे शो कर सकते हैं। ये क्या फॉर्मूला है? इस फॉर्मूला को हम कहते हैं व्यय विधि से किया गया जीडीपी का आकलन, जिसमें सी जो है वह है उपभोग पर किया गया व्यय, आई जो है वह है निवेश पर किया गया व्यय, जी जो है वह है सरकारी खर्च, और आप जब x माइनस एम को कहें तो ये हो जाएगा निवल निर्यात। अब इसे जरा हम समझ लेते हैं। तो समझने पर यह है कि जब भी आप जीडीपी की मौद्रिक मूल्य निकालें, मान लीजिए आपने जीडीपी की मौद्रिक मूल्य सौ रुपये आती है, तो इन सौ रुपये में ये जो आपको अलग-अलग चार घटक दिखे हैं इनके क्या इक्वेशन बनते हैं। तो फॉर एग्जांपल जैसे कि इन सौ रुपये के वस्तु और सेवाओं में से कुछ प्रतिशत मान लो साठ रुपए के ऐसे वस्तुओं का उत्पादन हुआ है जिसका प्रयोग कंजप्शन के लिए होता है, जैसे कि यह मार्कर, जैसे कि कार, ये सारे ऐसे वस्तुएं हो गए जिसका उत्पादन सिर्फ किसके लिए होता है, तो इसका उत्पादन होता है कंजप्शन के लिए। तो इस सौ रुपए के जीडीपी पर साठ प्रतिशत हिस्सा जो होगा वो उपभोग पर किए गए व्यय के द्वारा होगा। अब हम आते हैं आई पर। तो आई पर मान लेते हैं कि हमें मौद्रिक मूल्य मिल जाता है तीस।
तो आई पर ये यहाँ पर जो वस्तुएं होंगे वो किस प्रकार के वस्तुएं होंगे, ऐसे अंतिम वस्तु और सेवाओं को खरीदने के लिए खर्च किया गया है जिन वस्तुओं से हम आगे और लाभ अर्जित करेंगे, ऐसे वस्तुओं को हम आई पर शो करेंगे। और जब यहाँ पर जी पर आ जाता है तो जी पर सरकारी खर्च अर्थात अंतिम वस्तुओं और सेवाओं पर सरकार के द्वारा किया गया खर्च, तो मान लेते हैं कि यहाँ पर आपको मिल जाता है बीस रुपए। अब आते हैं हम इस x माइनस एम पर। तो x डिनोट करता है एक्सपोर्ट को या फिर निर्यात को, और m डिनोट करता है इंपोर्ट को या फिर आयात को। अब जरा हम समझते हैं कि मान लेते हैं कि कोई एक ऐसी कार है जिसका उत्पादन चाइना में हुआ है और वह कार का जो कंजप्शन है वो हम कर रहे हैं या फिर ये इंपोर्टेड मटेरियल है। तो जब आप उस कार की मनी वैल्यू को देख रहे होंगे तो आप यह देखेंगे कि वह सी वाले कंपोनेंट पर जुड़ा होगा, क्योंकि आपने क्या किया है कि जो भी यहाँ पर व्यय किए गए हैं उपभोग के लिए, उपभोग के लिए जो वस्तु सेवाएं हैं उनके लिए जो खर्च किया गया है उन्हें यहाँ पर जोड़ दो, तो वह जो कार भी है वह भी उपभोग मूलक खर्चे के अंतर्गत आता है। लेकिन वह कार क्योंकि चाइना में उत्पादन उसका हुआ था तो वह भारत की जीडीपी का हिस्सा तो नहीं बनना चाहिए। हालांकि वो हिस्सा यहाँ पर सी पर जुड़ चुका है, लेकिन उसका उत्पादन चाइना पर हुआ है तो उसे हमें यहाँ से हटाना होगा। तो हम क्या करेंगे, इस वस्तु को यहाँ पर से हटा देंगे। मान लेते हैं कि यह आपके पास वैल्यू आ जाती है तीस। अब हम बात करते हैं एक्स पर। एक्स अर्थात एक्सपोर्ट, ये एक ऐसी वस्तु होगी जिसका उपभोग बाहर लोग कर रहे होंगे और ये आपके कंजप्शन वाले खर्चों पर नहीं जुड़ा होगा, लेकिन इसका उत्पादन भारत में ही अगर हुआ है तो भारत की जीडीपी का हिस्सा ये बनना चाहिए। तो यहां पर हम एक काम करते हैं, वैल्यू लिख देते हैं बीस। ये हमने क्वांटिटी कम ज़्यादा क्यों की, क्योंकि भारत एक आयातक राष्ट्र है और आयात होने वाला मूल्य निर्यात से अधिक होगा। और जब हम यहाँ पर इसका बैलेंस निकालते हैं तब हमें यहाँ पर वैल्यू आ जाती है माइनस टेन, और जब हम इन सारे ही चीज़ों को ऐड करते हैं तो हमें जीडीपी मिल जाएगी साठ, तीस, नब्बे, एक सौ दस, और उसमें से दस हमने हटा दिया सौ। तो जीडीपी जब भी आप निकालें तो आप यह देखें कि जीडीपी अंतिम वस्तुओं और सेवाओं का मौद्रिक मूल्य है। अब जब सी वाले कंपोनेंट पर आएंगे तो ये वो वाले अंतिम वस्तु और सेवाएं हैं जिसका प्रयोग उपभोग या कंजप्शन के लिए होता है। जब आई पर आप आएंगे तो ऐसे वस्तु और सेवाओं के लिए किया गया खर्च जो आगे और लाभ अर्जित करके आपको दे, सरकारी व्यय अर्थात सरकार के द्वारा अंतिम वस्तुओं और सेवाओं पर किया गया खर्च, और यह फिर उसके बाद अंतरराष्ट्रीय बाजार पर आपके वस्तुओं के लेन देन पर आधारित आपको यहाँ पर घटक देखने को मिलेगा। तो जीडीपी का एक्सपेंडिचर मेथड से निकाला गया ये इक्वेशन है। अब बात यह आती है कि इस क्वेश्चन पर पूछा गया है कि खुली हुई अर्थव्यवस्था, तो खुली अर्थव्यवस्था और बंद अर्थव्यवस्था यह होती है कि अगर यह बंद अर्थव्यवस्था होता तो बंद अर्थव्यवस्था पर ये x माइनस एम का इक्वेशन नहीं होता। बंद अर्थव्यवस्था का मतलब यही है, ऐसा राष्ट्र जो विदेशियों से या फिर अन्य राष्ट्रों से लेन देन ना कर रहा हो या फिर आयात निर्यात ना कर रहा होगा, ऐसी अर्थव्यवस्था को हम बंद अर्थव्यवस्था कहते हैं। लेकिन अगर आप खुली अर्थव्यवस्था देखें तो ऐसी अर्थव्यवस्था जो दुनिया के लिए खुली है, उसके बॉर्डर यहाँ पर खुले हुए हैं और ऐसी अर्थव्यवस्था पर आपको ऐसे इक्वेशन देखने को मिलेंगे। इस इक्वेशन को आप हमारे उस चार्ट के आधार पर भी यहाँ पर समझ सकते हैं। जब हमने यहाँ पर वह चार्ट बनाया था वर्चुअस साइकिल और विशियस साइकिल का, तब हमने यहाँ पर दर्शाया था कि यहाँ से आप उत्पादन तक गए थे, यहाँ पर आपने वस्तु बाजार देखा था, यहाँ पर आपने देखा था वित्तीय संस्थाएं, यहाँ पर आपने देखा था सरकार, और एक अंतिम बॉक्स था जहां पर आप अंतर्राष्ट्रीय बाजार या इंटरनेशनल मार्केट देख रहे थे। और ये सारे ही चीजों को आपने ले जाकर जोड़ा था जो उत्पादन के लिए कारक बन रहे थे। जब आपने यहां पर देखा तो यहां पर का कंपोनेंट सी कहला रहा है। जब आप वित्त या फिर निवेश, यहां पर आपको आई देखने को मिलेगा, यहां पर जी और यहां पर एक्स माइनस एम। तो जीडीपी को बनाने के लिए कारक होते हैं यहां पर C I G X minus M. इस इक्वेशन के आधार पर आप सही ऑप्शन का चयन करें तो सही ऑप्शन आपको मिलेगा ऑप्शन सी पर, C plus I plus G plus X minus M. चलिए अब हम आते हैं हमारे अगले प्रश्न पर। अगला प्रश्न कहता है, भारत में राष्ट्रीय आय का प्राकलन किया जाता है। संस्थाएं दिए गए हैं, योजना आयोग, केंद्रीय सांख्यिकी संगठन द्वारा, भारतीय सांख्यिकी संस्थान और राष्ट्रीय प्रतिदर्श सर्वेक्षण संगठन द्वारा। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन बी, केंद्रीय सांख्यिकी संगठन सीएसओ। सीएसओ गणना करता है राष्ट्रीय आय की। चलिए अब हम आते हैं हमारे अगले प्रश्न पर। अगला प्रश्न कहता है 2018-19 में जीडीपी स्थिर भाव रही। अब हम यहां से जो प्रश्न देखने वाले हैं वो डायनेमिक अप्रोच पर है और इससे क्वेश्चन पूछे जाने की संभावना ज्यादा होगी। क्वेश्चन कह रहा है 2018-19 में जीडीपी स्थिर भाव। देखिए, जब भी हम जीडीपी मौद्रिक मूल्य निकालते हैं तब यह मौद्रिक मूल्य हम दो प्रकार से गणना करते हैं। एक मौद्रिक मूल्य जब हम प्रचलित भाव पर देखेंगे और एक मौद्रिक मूल्य जब हम स्थिर भाव पर देखेंगे। इन दोनों ही अलग-अलग प्रकार के भाव क्या होंगे, तो जो भी वस्तु और सेवाओं का उत्पादन हुआ है अर्थात क्वांटिटी क्यू, लेकिन इसकी जो मौद्रिक मूल्य होगी वह मौद्रिक मूल्य उस वर्ष पर जो मौद्रिक मूल्य प्रचलन पर हो उस आधार पर जब निकालेंगे तो जीडीपी आपको मिल जाएगा करंट प्राइस पर या प्रचलित भाव पर। जब जीडीपी जो भी आपका उत्पादन हुआ है लेकिन प्राइस आप किसी एक ऐसे वर्ष से लेंगे जिसे आप आधार वर्ष कहते हैं और उसके मौद्रिक मूल्य को आप स्थिर बनाकर चलेंगे तो वह मौद्रिक मूल्य बन जाएगा कांस्टेंट प्राइस पर। तो जीडीपी मुद्रास्फीति के आधार पर मुद्रा स्फीति के आधार पर दो प्रकार की मौद्रिक मूल्य होती है, जीडीपी करंट प्राइस पर और जीडीपी कांस्टेंट प्राइस पर। इस जीडीपी की मौद्रिक मूल्य और होती है जो लागत के आधार पर होगा, जैसे कि कारक लागत और बाजार लागत। इसके बारे में चर्चा हमने कर लिया है। तो चलिए अब यहाँ पर प्रश्न पूछा जा रहा है जीडीपी कांस्टेंट प्राइस कितनी रही 2018-19 में, तो इसका सही उत्तर हो जाएगा 140.78 लाख करोड़। यह जीडीपी स्थिर भाव की वैल्यू है जो 2018-19 के लिए अनुमानित की गई है। जाहिर सी बात है कि जब प्रचलित भाव पर आप जाएंगे तो यह स्थिर भाव से ज़्यादा होगा, क्योंकि स्थिर भाव पर मुद्रास्फीति सम्मिलित नहीं होती, लेकिन प्रचलित भाव पर मुद्रास्फीति सम्मिलित होती है। हम ऐसा आशा कर रहे हैं कि स्थिर भाव, प्रचलित भाव, मुद्रास्फीति का क्या संबंध है, राजकोषीय नीति के द्वारा ये कारक लागत, बाजार लागत का क्या यहाँ पर अवधारणा है, इन सब चीज़ों के बारे में आपको एक बेसिक जानकारी होगी, क्योंकि इस वीडियो पर हम थोड़ी सी तेज गति पर चल रहे हैं और क्वेश्चन को हम इस तरीके से अप्रोच में ला कर रखे हुए हैं जहां से हम रिवाइज कर सकें। ज़्यादा अगर हम कंसेप्चुअल क्लियरेंस पर जाएंगे तो वीडियो की अवधि बहुत ज़्यादा हो जाएगी और अभी आने वाले एग्जाम के लिए आपके लिए उतनी उपयोगी नहीं रह पाएगी। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब हम बात करते हैं 2018-19 में जीडीपी स्थिर भाव प्रतिशत वृद्धि रही, तो उसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन ए 6.8%। ध्यान रखिएगा, जब भी प्रचलित भाव और स्थिर भाव की कहानी पर आपको प्राथमिकताओं का चयन करना हो तो आप कांस्टेंट प्राइस को आप पहले प्रायोरिटी पर रखेंगे, क्योंकि स्थिर भाव पर निकाला गया जो जीडीपी होगा या जो ये वृद्धि दर होगी उसमें मुद्रास्फीति का प्रभाव नहीं होता और यह आपकी वृद्धि का, आपके विकास का एक सही मापन या फिर वास्तविक मापन भी दर्शाता है। इसलिए जीडीपी स्थिर भाव पर या स्थिर भाव पर निकाले गए सारे ही आंकड़े हमें वास्तविकता दर्शाते हैं। इसीलिए जीडीपी स्थिर भाव को हम रियल जीडीपी या वास्तविक जीडीपी कहते हैं और स्थिर भाव की वृद्धि दर को हम वास्तविक वृद्धि दर भी कहते हैं। चलिए अब हम आते हैं हमारे अगले प्रश्न पर, और अगला प्रश्न कहता है 2018-19 में जीडीपी प्रचलित भाव रही, तो उसका सही उत्तर हो जाएगा 190 लाख करोड़ के आसपास। अगला प्रश्न कहता है 2018-19 में जीडीपी प्रचलित भाव वृद्धि दर रही, तो मौद्रिक मूल्य पर हमने देख लिया कि 190 लाख करोड़ रुपए जीडीपी की मौद्रिक मूल्य है प्रचलित भाव पर, और जब वृद्धि दर की हम बात करें तो यह वृद्धि दर हमें 11.2% दिखेगी। आप ध्यान रखिए, स्थिर भाव पर 6.8% और प्रचलित भाव पर 11.2%। मौद्रिक मूल्य पर 140 लाख करोड़ आपको स्थिर भाव पर दिखेगा और प्रचलित भाव पर दिखेगा 190 लाख करोड़। 2018-19 के समाप्ति के बाद जब हम 2019-20 के वित्तीय वर्ष पर आगे बढ़ते हैं तब हम यह देखते हैं कि दिसंबर का माह समाप्त हो चुका है और इस आधार पर लगभग 3 क्वार्टरली या 3 त्रैमासिक समय अवधि भी यहाँ पर गुजर चुकी है। तो अब पीएससी के लिए यह जो आपके क्वार्टरली जीडीपी ग्रोथ रेट होंगे उनसे भी संबंधित प्रश्न पीएससी आपसे पूछ सकता है। तो चलिए इसी पर आधारित हम अगले प्रश्न पर आते हैं। निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। पहला कथन कहता है वर्ष 2019-20 के द्वितीय त्रैमासिक में जीडीपी वृद्धि दर स्थिर भाव में 6.3% रही। वर्ष 2019-20 के प्रथम त्रैमासिक पर जीडीपी वृद्धि स्थिर भाव में 7.9% रही। ध्यान रखिएगा, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक बन जाता है, क्योंकि अगर हम जब जीडीपी के वृद्धि दर पर आप देखें तो लगातार न्यूज़पेपर पर, न्यूज़ चैनल पर, सरकारी आंकड़ों पर यह चिंता जताई जा रही है कि भारत की जीडीपी वृद्धि दर लगातार गिरते जा रही है। उसके पीछे कई कारक हैं, जिसमें प्रमुख कारक बाजार में मांग में कमी देखी जानी है। अब यहाँ पर बात आती है कि इसी आधार पर जब आप प्रश्नों को देखें तो आपको इस प्रश्न का सही उत्तर मिलेगा ऑप्शन डी पर दोनों ही गलत। क्यों? क्योंकि जब आप स्थिर भाव पर कहें तो जो प्रथम त्रैमासिक था, प्रथम त्रैमासिक पर 5% जीडीपी वृद्धि दर अनुमानित की गई थी और जो वृद्धि दर सेकंड क्वार्टरली पर आया था वो था 4.5%। ये स्थिर भाव की बात है और क्वेश्चन पर आपसे स्थिर भाव पर पूछकर प्रचलित भाव के आंकड़े दे दिए गए हैं ताकि आप कंफ्यूज हो जाए। पर ध्यान रखिएगा, इस तरीके से कंफ्यूजन CGPSC भी कर सकता है। सही ऑप्शन होता है ऑप्शन डी। अब हम आते हैं हमारे अगले प्रश्न पर। अगला प्रश्न आधारित है भारत की एक बहुत ही महत्वाकांक्षी रणनीति पर, और ये रणनीति है कि भारत की अर्थव्यवस्था को 5 ट्रिलियन का आकार दे देना आगामी 5 वर्षों पर, अर्थात 2024-25 तक। इस बड़े लक्ष्य को पूरा करने के लिए सालाना टारगेट को पूरा करना भी आवश्यक है, और वह सालाना टारगेट भारत के आर्थिक सर्वेक्षण ने क्या दिए हैं? सालाना टारगेट दिए हैं कि प्रति वर्ष वास्तविक जीडीपी वृद्धि दर 8% होना आवश्यक है अगर भारत को 5 ट्रिलियन की अर्थव्यवस्था बनाना है तो। और इसी पर आधारित यह प्रश्न है, आर्थिक सर्वेक्षण 2018-19 में आगामी 5 वर्षों में भारत को 5 ट्रिलियन की अर्थव्यवस्था बनाने के लिए वास्तविक जीडीपी वृद्धि दर कितनी दर्शाई गई है? सही उत्तर है ऑप्शन सी, या फिर आप कह सकते हैं 8%। यहाँ पर स्थिर भाव या फिर वास्तविक जीडीपी वृद्धि दर 8% है, और अगर आप प्रचलित भाव पर बात करें तो प्रचलित भाव पर ये आप 12% कह सकते हैं, क्योंकि मुद्रास्फीति की जो सामान्य दर होगी वो प्रति वर्ष 4% आप अनुमानित कर सकते हैं। तो जब आपसे यह पूछा जाए कि प्रचलित भाव पर कितना यहाँ पर बात हो सकता है तो 12%, लेकिन आर्थिक सर्वेक्षण ने सिर्फ वास्तविक जीडीपी पर चर्चा की है और वह है 8% प्रति वर्ष वृद्धि दर। अब हम आते हैं हमारे अगले प्रश्न पर। विभिन्न संस्थानों द्वारा 2019-20 के लिए जीडीपी वृद्धि दर के आधार पर सुमेलित कीजिए। मैच द फॉलोइंग, एक तरफ संस्थाएं हैं और दूसरी तरफ जो वृद्धि दर उन्होंने अनुमानित की है। यह भी बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक बन जाता है, क्योंकि जब, जब महत्वपूर्ण संस्थाएं भारत के जीडीपी वृद्धि दर पर अपने अनुमान लगाते हैं तो जितना अच्छा अनुमान होगा उतना ही हमारी छवि अंतर्राष्ट्रीय मंच पर, आर्थिक मंच पर बेहतर दिखेगी और ज़्यादा से ज़्यादा निवेशक हमारे देश में निवेश करेंगे, जिससे हमारे देश में उत्पादन वृद्धि पर भी आपको विकास होता हुआ दिखेगा। तो अब यहाँ पर जो क्वेश्चन पूछा गया है इसी आधार पर है। तो सबसे पहले World Bank, RBI, economic survey और एसबीआई पर आपको यहाँ पर संस्थाएं दी गई हैं। सही ऑप्शन होता है ऑप्शन ए, वर्ल्ड बैंक ने पाँच प्रतिशत, आरबीआई ने पाँच प्रतिशत, ध्यान रखिएगा आरबीआई ने छह दशमलव एक प्रतिशत अनुमानित किया था, लेकिन हाल ही में जारी किए गए अपने पांचवी द्विमासिक मौद्रिक नीति पर इसने यह दर छह दशमलव एक से घटाकर पाँच प्रतिशत कर दिया। आर्थिक सर्वेक्षण ने सात प्रतिशत और एसबीआई ने चार दशमलव छह प्रतिशत। और इसी आधार पर कुछ और अंतर्राष्ट्रीय संस्थानों के द्वारा जारी किए गए वृद्धि दर भी आप देख लेंगे प्रीलिम्स के पेपर देने से पूर्व। चलिए अब हम प्रारंभ करते हैं हमारा अंतिम प्रश्न। अंतिम प्रश्न आधारित है प्रति व्यक्ति आय पर। प्रति व्यक्ति आय क्या होता है? जब हम राष्ट्रीय आय को जनसंख्या पर वितरित कर देते हैं तब हमें प्रति व्यक्ति आय प्राप्त होता है, और सबसे शुद्ध रूप पर तब मिलता है जब एनएनपी से हम विभाजित कर देते हैं या भाग दे देते हैं जनसंख्या को। प्रति व्यक्ति आय किसी भी राष्ट्र के आर्थिक वृद्धि का सबसे बेहतर सूचक होता है, क्योंकि प्रति व्यक्ति आय की वृद्धि पर ही हम वहां के नागरिकों के जीवन के स्तर पर वास्तविक वृद्धि का आकलन कर सकते हैं। तो चलिए हम यहाँ पर देखते हैं प्रश्न को। निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। 2018-19 में स्थिर भाव पर प्रति व्यक्ति आय बयानवे हजार पाँच सौ पैंसठ रही, प्रचलित भाव पर एक लाख छब्बीस हजार चार सौ छह रुपये रही। ठीक उसी प्रकार तीसरे और चौथा कथन पर स्थिर भाव पर पाँच दशमलव छह प्रतिशत वृद्धि रही और प्रचलित भाव पर दस प्रतिशत वृद्धि रही। और ये चारों ही कथन सही हो जाते हैं और हमें सही ऑप्शन मिलता है ऑप्शन डी सभी सही। इस वीडियो पर भारत की अर्थव्यवस्था संबंधित इतने ही प्रश्न देखते हैं और राष्ट्रीय आय पर आधारित जो आपके CGPSC पर क्वेश्चन आ सकते हैं वह हमने सारे ही टॉपिक लगभग लगभग कवर कर लिए। आप सिर्फ इतने ही क्वेश्चन अगर डील कर लेंगे तो आप अधिकतम से अधिकतम प्रश्नों को आप आसानी से सॉल्व करके आ जाएंगे। तो चलिए बाकी के क्वेश्चन हम अगले वीडियो पर देखेंगे। धन्यवाद।
CGPSC की संपूर्ण तैयारी के लिए competition community के YouTube चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और डेली अपडेट्स के लिए बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें।